नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे रेवाड़ी की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो हमारे पास खबर है कि रेवाड़ी में एक व्यक्ति की मौत। तो देखिए, आपको बता देता हूं कि नारनौल मा, narnaula marg पर गांव कोठड़ा के गोठड़ा के निकट एक ट्रक ने पिकअप गाड़ी को टक्कर मार दी। हादसे में पिकअप चालक की मौत हो गई है, जबकि एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल है। जो गंभीर रूप से घायल है व्यक्ति, उसने पुलिस को शिकायत में देखी क्या क्या बताया। उसने ये कहा कि हम दोनों व्यक्ति पिकअप के अंदर बैठे थे और ये भी बताया कि आगे से मतलब एक ट्रक आ रहा था और जिसने पिकअप को टक्कर मार दी। इस हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई और दूसरा जो जिसने ये घटना बताई वो गंभीर रूप से घायल है। इसके बाद उसको रोहतक पीजीआई के लिए रेफर कर दिया गया है। पीजीआई में जब रेफर किया गया तो एक व्यक्ति की तो मौत हो गई, लेकिन दूसरे की भी हालात अभी गंभीर ही बताई जा रही है। इसके बाद अगली खबर है कि रास्ता रोककर बाइक छीनी। देखिए, गांव मंदोड़ा के पास कुछ लोगों ने रास्ता रोककर एक व्यक्ति से बाइक छीन ली और जान से मारने की भी धमकी दी। खोल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। और आपको बता देता हूँ, देखिए जो आजकल क्राइम इतने ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं और पुलिस का डर नहीं रहा। अब इसका देखिए क्या मतलब लगा सकते हैं, लोगों के अंदर पुलिस का डर क्यों नहीं रहा। इसके बाद जो आज की आखिरी खबर है वो है कि वैक्सीनेशन जरूर करवाएं। आपको बता देता हूँ कि वैक्सीन से डरे ना, वैक्सीनेशन जरूर करवाएं। जब भी आपको मौका मिले आप वैक्सीन जरूर लगवाएं। मैं आपको बता देता हूँ कि लगभग तीन बजे और ती-, साढ़े तीन बजे के बीच में पोर्टल पर आप स्लॉट बुक कर सकते हैं, आसानी से ऑनलाइन आपका हो जाएगा। रेवाड़ी की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सुबह ग्यारह बजे और रात को आठ बजे आपको रेवाड़ी की बड़ी खबरें मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।